नमस्कार साथियों, RPM bridge YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एवरग्रीन श्रृंखला की एक ये नई श्रृंखला है, तो आप सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए। एवरग्रीन श्रृंखला के ऑलरेडी चार से पाँच पार्ट आ चुके हैं, तो यूट्यूब चैनल पर आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। हमारे RPM bridge YouTube channel पर प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। पाँच से छः पार्ट ऑलरेडी इसके आ चुके हैं और ये इसी का अगला पार्ट है। बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है ये श्रृंखला। यहाँ पर टोटल हमने तीस क्वेश्चन लिए हैं जो कहीं ना कहीं एसएससी के एग्जाम में पूछे गए हैं। परंपरागत क्वेश्चन, परंपरागत क्वेश्चन का मतलब ये कि ये वो क्वेश्चन है जो हमेशा एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं या जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन, वही क्वेश्चनों को यहाँ पर हमने लिया है। कोई भी एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है इन टोटल तीस क्वेश्चनों में से जो आपका किसी ना किसी एग्जाम में पूछा ना गया हो। सभी हमने रिपीटेड क्वेश्चन लिए हैं। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चनों को यहाँ पर हमने लिया है। तो चलिए बिना देरी किए हुए श्रृंखला की शुरुआत करते हैं। श्रृंखला का आपका पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लेकिन उससे पहले जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए श्रृंखला की शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि विश्व मोहिनी क्या है। तो आपको बताना है कि विश्व मोहिनी क्या है। भारत की एक ब्यूटी क्वीन का नाम है, या फिर संगीत के लिए लता मंगेशकर को दिया गया खिताब, या फिर एक भारतीय जहाज, या फिर भारतीय नृत्य पर एक प्रसिद्ध पुस्तक। तो प्यारे साथियों, विश्व मोहिनी जो है वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विश्व मोहिनी क्या है? तो एक भारतीय जहाज। तो इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। लगातार बसा हुआ विश्व का सबसे पुराना शहर है। आपको बताना है कि लगातार बसा हुआ विश्व का सबसे पुराना शहर है। SSC mts के एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है। जेरूसलम, बगदाद, इस्तांबुल या फिर इस्तांबुल या फिर दमिश्क। तो प्यारे साथियों आपको बताना है कि क्वेश्चन नंबर दो के लिए राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो चलिए मिलवाते हैं क्वेश्चन नंबर दो के राइट आंसर से। और क्वेश्चन नंबर दो का जो राइट आंसर होगा प्यारे साथियों वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि यरूशलेम। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा नगर, कौन सा नगर राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र में नहीं आता है? पानीपत, रोहतक, खुर्जा या फिर मथुरा। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर तीन के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर चौथा यानी कि मथुरा जो है वो राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र में नहीं आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। वेलिंग बॉल स्थित है। आपको बताना है कि वेलिंग बॉल स्थित है कहाँ पर स्थित है, ये आपको बताना है। बर्लिन, बीजिंग, यरूशलेम या फिर तेल अवीव में। तो प्यारे साथियों ये भी आपका एमटीएस के एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जल्दी से बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या रहने वाला है। विकल्प आपके सामने है, तो चलिए मिलवाते हैं प्रश्न के सही उत्तर से। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि जेरूसलम।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। बिना देरी किए हुए ताजमहल बहुत दुष्प्रभावित होता है। ताजमहल जो है बहुत दुष्प्रभावित होता है, किससे दुष्प्रभावित हो रहा है? अधिक दर्शकों के कारण या फिर अम्ल वर्षा के कारण या फिर वनोन्मूलन के कारण या फिर ध्वनि प्रदूषण के कारण। तो प्यारे साथियों ताजमहल की जो खूबसूरती है उसको प्रभावित हो रही है, वो किससे प्रभावित हो रही है? अम्ल वर्षा से। तो क्वेश्चन नंबर पाँच के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी यानी कि दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। किस दार्शनिक को दस हज़ार पीढ़ियों का अध्यापक कहा जाता है? तो आपको बताना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एमटीएस के एग्जाम में दो बार पूछा गया है कि किस दार्शनिक को दस हज़ार पीढ़ियों का अध्यापक कहा जाता है, सुकरात को, कन्फ्यूशियस को या फिर अरस्तु को या फिर लाओत्से को। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर छः के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर हो जाएगा दूसरा, यानी कि कन्फ्यूशियस को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दस हज़ार पीढ़ियों का अध्यापक। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। संसार के सबसे ऊंचे टावर बुर्ज दुबई, बुर्ज दुबई का जो आज का नया नाम है वो क्या है? बुर्ज खलीफा, जिसको हम लोग आज बुर्ज खलीफा के नाम से जानते हैं, उसकी ऊंचाई कितनी है? तो आपको बताना है कि उसकी ऊंचाई जो है वो कितनी है। 740 मीटर, 828 मीटर या फिर 848 मीटर या फिर 903 मीटर। तो प्यारे साथियों जो बुर्ज खलीफा की ऊंचाई है और वो आपकी है 828 मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। नेटिविटी चर्च कहाँ पर स्थित है? तो आपको बताना है कि नेटिविटी जो चर्च है वो कहाँ पर स्थित है, यरूशलेम में या फिर बेतलहम में या फिर नजारत में या फिर रोम में। तो प्यारे साथियों जो नेटिविटी चर्च है वो आपका बेतलहम में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर दूसरा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। तंजानिया की राजधानी, तंजानिया की राजधानी क्या है? नैरोबी, लुसाका, कंपाल <clears throat> कंपाला या फिर दार सलाम। तो प्यारे साथियों तंजानिया की जो राजधानी है वो दार सलाम है, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों। क्वेश्चन नंबर नौ के लिए जो राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। कनेक्टिंग इंडिया नारा किस ब्रांड या उत्पाद के साथ संबंधित है? भारत संचार निगम लिमिटेड या फिर महानगर टेलीफोन निगम निगम लिमिटेड या फिर एयरटेल या फिर नोकिया। तो प्यारे साथियों कनेक्टिंग इंडिया जो नारा है वो किसका है? तो वो नारा है बीएसएनएल यानी कि भारत संचार निगम लिमिटेड। तो क्वेश्चन नंबर दस के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं ग्यारह की तरफ। निम्नलिखित में से केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन सा है? तो आपको बताने कि केंद्रीय विश्वविद्यालय जो है वो कौन सा है, कोलकाता, डिब्रूगढ़, पुदुचेरी या फिर कुरुक्षेत्र। तो प्यारे साथियों केंद्रीय विश्वविद्यालय जो है वो आपका पुदुचेरी में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह के लिए। भारत के निम्न संग्रहालयों में कौन सा स्थान गलत ढंग से अंकित है? तो आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा असंगत है। राष्ट्रीय खेल संग्रहालय ये नई दिल्ली, ये बिल्कुल सही बात है। राष्ट्रीय खेल संग्रह राष्ट्रीय रेल संग्रहालय जो है वो प्यारे साथियों नई दिल्ली में स्थित है।
वस्त्रों का कैलिको संग्रहालय मुंबई, ये आपका गलत है प्यारे साथियों। सालारगंज संग्रहालय ये बिल्कुल हैदराबाद में स्थित है। नेपियर संग्रहालय ये बिल्कुल तिरुवनंतपुरम में स्थित है प्यारे साथियों। तो क्वेश्चन नंबर बारह के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सुमेलित नहीं है, तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। वह टीवी चैनल कौन सा है जो ज्ञान दर्शन कार्यक्रम प्रसारित करता है, यानी कि टीवी उस टीवी उस टीवी चैनल का आपको नाम बताना है जो ज्ञान दर्शन कार्यक्रम जो है ज्ञान दर्शन कार्यक्रम की प्रसारित करता है, ये आपको बताना है। तो प्यारे साथियों जल्दी से बताइए कि वो टीवी चैनल का नाम क्या है। तो प्यारे साथियों उस टीवी चैनल का नाम है अपना जाना माना चैनल कौन सा, दूरदर्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ बिना देरी किए हुए। भारतीय नौसेना पोत जिसे समुद्री संग्रहालय में परिवर्तित किया जा रहा है वह है सागर सम्राट, कनक सम्राट, अशोक या फिर विक्रांत। तो प्यारे साथियों बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीजीएल, एमटीएस और काफ़ी बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बताइए प्यारे साथियों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। चलिए मिलवाते हैं इस प्रश्न के सही उत्तर से। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विक्रांत इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर बनने के लिए तैयार है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ। ग्यारह सितंबर को विध्वंस क्रम में न्यूयॉर्क वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में आतंकवादियों ने किस वर्ष दो विमानों को नष्ट कर दिया था? तो आपको बताना है कि कौन सा वो वर्ष है जिसमें दो विमानों को नष्ट किया गया था, दो हज़ार, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो या फिर दो हज़ार तीन। तो प्यारे साथियों उस ईयर का नाम है आपका दो हज़ार एक। इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए जो आपका राइट आंसर होगा प्यारे साथियों वो आपका ऑप्शन नंबर दूसरा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ बिना देरी किए हुए। सन दो हज़ार दो में भारत का पहला पनडुब्बी संग्रहालय कहाँ पर स्थापित किया गया? कोच्चि में, पंजिम में, विशाखापत्तनम में या फिर मुंबई में? तो प्यारे साथियों आपको बताना है क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए सोलह के लिए राइट आंसर क्या होगा। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर सोलह के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो विशाखापत्तनम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर रहने वाला है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। मादक द्रव्य मारिजुआना क्या है? यानी कि जो मादक द्रव्य है मारिजुआना वो क्या है? शामक है या मानसिक उत्तेजक है या फिर भ्रांति उत्पादक कार्य है या फिर प्रशांतक। तो प्यारे साथियों ये जो आपका मादक मारिजुआना है वो आपका है मानसिक उत्तेजक, यानी कि मन की उत्तेजना को बढ़ा देता है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। भारतीय वन सर्वेक्षण किस मंत्रालय के अधीन है? तो आपको बताना है कि भारतीय वन संग्रह भारतीय वन सर्वेक्षण जो है वो किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? रक्षा मंत्रालय, पर्यावरण या वन मंत्रालय या फिर गृह मंत्रालय या फिर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय। तो प्यारे साथियों भारतीय वन सर्वेक्षण जो है वो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर अठारह के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। भारतीय रेलवे का सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी? भारतीय रेलवे की सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है वर्तमान में? मुंबई गोवा सुपरफास्ट एक्सप्रेस या फिर नई दिल्ली लखनऊ शताब्दी एक्सप्रेस या फिर नई दिल्ली मुंबई राजधानी एक्सप्रेस या फिर नई दिल्ली मुंबई राजधानी एक्सप्रेस। तो प्यारे साथियों इस प्रश्न का आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा प्यारे साथियों आपका ऑप्शन नंबर चौथा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नई दिल्ली भोपाल राजधानी एक्सप्रेस जो है वर्तमान में सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। भारत में सर्वप्रथम प्रसारण किसने शुरू किया था? तो आपको बताना है कि भारत में सर्वप्रथम किसने प्रसारण शुरू किया था? भारत सरकार ने या फिर मुंबई प्रदेश की सरकार ने या फिर बांग्लादेश की बंगला प्रदेश की सरकार ने या फिर निजी तत्वों के द्वारा। तो प्यारे साथियों आपको बताना है इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो चलिए मिलवाते हैं प्रश्न के सही उत्तर से, और इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा निजी तत्वों द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा प्रश्न नंबर बीस के लिए बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान तोरा बोरा के सबसे निकट है? तो आपको बताना है कि तोरा बोरा का निकट निकटतम स्थान क्या है? मुंबई, औरंगाबाद, अमरनाथ, कश्मीर या फिर जलालाबाद। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर इक्कीस के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि जलालाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ बिना देरी किए हुए। बोसानिया हर्जेगोविना किसके भाग थे? बो, बोसानिया हर्जेगोविना किसके भाग थे ये आपको बताना है। चेकोस्लोवाकिया या यूगोस्लाविया या फिर बुल्गारिया या फिर अजरबैजान। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर बाईस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। M T S, M T S, C G L और टेन प्लस टू के एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए मिलवाते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस के राइट आंसर से। क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा यानी कि यूगोस्लाविया। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। किस राज्य में ईसाइयों की जनसंख्या अधिक है? तो बताना है आपको भारत में वो कौन सा राज्य है जिसमें ईसाइयों की संख्या जो है वो सर्वाधिक है। तो प्यारे साथियों ईसाइयों की सर्वाधिक संख्या केरल में पाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर तेईस के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? ये आपको बताना है कि राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था। तो प्यारे साथियों राष्ट्रगान पहली बार गाया गया उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ पचास या फिर उन्नीस सौ इक्यावन। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर चौबीस के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो उन्नीस सौ ग्यारह। राष्ट्रगान का सबसे पहले जो गायन हुआ था वो सन उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ था कलकत्ता अधिवेशन में। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ। माइक्रोसॉफ्ट विकास केंद्र भारत में कहाँ पर स्थित है? तो आपको बताना है कि माइक्रोसॉफ्ट विकास केंद्र भारत में कहाँ पर स्थापित किया गया है? बेंगलोर, नई दिल्ली, हैदराबाद या फिर पुणे। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर पच्चीस के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि हैदराबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या है देखते हैं। निम्नलिखित में से प्राचीन विश्व का आश्चर्य कौन सा है? चीन की विशाल दीवार, ताजमहल या फिर बेबीलोन के झूलते बाग या फिर अलेक्जेंड्रिया के कैंटाकोब। तो आपको बताना है प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर छब्बीस के लिए राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि बेबीलोन के झूलते हुए बाग। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस के लिए जो राइट आंसर रहने वाला है प्यारे साथियों ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ। बहुमूल्य रत्नों में और रत्न काटने की कला में निपुण व्यक्ति को क्या कहते हैं? मणिकार, जौहरी, ज्योमेट्री या फिर लैपिडरी। तो प्यारे साथियों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है लैपिडरी। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ। निम्न में से किसको प्राचीन विश्व का आश्चर्य कहा जाता है? प्राचीन विश्व का आश्चर्य किसे कहा जाता है? ओलंपिया में जुपिटर की मूर्ति को या फिर रोम के कोलोजियम को या फिर पीसा की झुकी हुई मीनार को या फिर सेंट सोफिया की मस्जिद को। तो प्यारे साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ओलंपिया में जुपिटर की मूर्ति को कहा जाता है। क्या कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की तरफ। बिना देरी क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या है, विश्व रिकॉर्ड में पहली गिनीज पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? ये आपको बताना है कि वो कौन सा वर्ष है जब पहली बार गिनीज बुक को जो है वो प्रकाशित किया गया था। उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ साठ में या फिर उन्नीस सौ तिरसठ में। तो पहली बार जो प्यारे साथियों प्रकाशित की गई थी वो उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस के लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ, श्रृंखला का अंतिम क्वेश्चन, <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि आनंदवन <clears throat> Anandwan स्थापित करने के लिए कौन अभिख्यात है? तो आपको बताना है कि आनंदवन जो है वो किसके लिए, आनंदवन जो है वो स्थापित करने वाला कौन सा विख्यात है? तो आपको बताना है जुबिलेंट बुद्ध या फिर एच एन बहुगुणा या फिर बाबा आमटे या फिर मोतीलाल नेहरू। तो प्यारे साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बाबा आमटे। तो बाबा आमटे का नाम जुड़ा हुआ है किससे? आनंद वन स्थापित करने से। तो चलिए इस आज की श्रृंखला में इतना ही।